हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आपने भी calculator app पर फोटो वीडियो को अपने गैलरी के हाइड करके रखा हुआ था, दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह से हमारे फ़ोटो वीडियो गैलरी में होते हैं और हम इन्हें calculator app पर हाइड कर देते हैं तो यहाँ से वो चीज़ें हट जाती हैं और calculator app पर वो चली जाती हैं। अब रीज़न कुछ भी हो सकता है फ़ोटो डिलीट होने का calculator app से। हो सकता है आपका calculator app अनइंस्टॉल हो गया हो या गलती से वहाँ से आपसे डिलीट हो गई हो फ़ोटो। तो दोस्तों उनको कैसे रिकवर करना है, और मैंने ये प्रॉब्लम खुद फेस की थी, ये मुझसे अनइंस्टॉल हो गया था और यहाँ से सारी फ़ोटो वीडियो जो भी मैंने हाइड करा था वो गैलरी से भी गायब हो गई थी और दोस्तों calculator app से भी गायब हो गई थी। और मैंने इनको कैसे रिकवर किया है स्टेप बाय स्टेप आपको तीन तरीके से बताऊँगा। दोस्तों ये तीन तरीका मैं इसलिए आपको बोल रहा हूँ क्योंकि फर्स्टली आपकी फ़ोटो वीडियो आज रिसेंटली में डिलीट हुई हैं, यानी अभी डिलीट हुई हैं, तो आप कैसे उन्हें वापस ला सकते हो, तो बहुत आसान है। और दोस्तों महीनों पहले यदि डिलीट हुआ है और उनको आपकी फ़ोटो वीडियो की अब ज़रूरत पड़ रही है किसी की और आपको लगता है कि वह चीज़ डिलीट हो गई है तो आप उसे कैसे रिकवर कर सकते हो। और दोस्तों यदि सालों पहले डिलीट हुई है तो भी आप उसकी रिकवर कर सकते हो। दोस्तों आपने जो फ़ोटो वीडियो को क्लिक किया है, जब भी क्लिक किया था वो भी फ़ोटो वीडियो आने वाली है यदि वो डिलीट हो गई थी। सारी फ़ोटो वीडियो आप आसानी से रिकवर करने वाले हो। दोस्तों यह वीडियो को आप कंप्लीट देखिए प्लीज़। दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे, क्योंकि या फिर आप बाद में comment में आप ही बोलते हैं कि मेरी फ़ोटो वीडियो नहीं आ रही हैं। दोस्तों आपको एप्लीकेशन का नाम भी बताऊंगा, कैसे रिकवर करना है, किसके थ्रू रिकवर करना है, बट आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट देखते हो तो आप उसको गैलरी में भी ला पाओगे आसानी से, उस फोटो को फिर आप यूज़ भी कर पाओगे। तो ये वीडियो को आपको कंप्लीट देखना चाहिए। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट आप काम नहीं करते हैं, हम स्टेप बाय स्टेप सब कुछ दिखाने वाले हैं। पहले तो हम calculator app को ओपन करेंगे और उसमें दिखाऊंगा कि कहाँ पर हमने हाइड करके रखा था और कैसे वहाँ से हमारी डिलीट हुई हैं। और यदि रिसेंटली में डिलीट होती हैं तो आप calculator app के थ्रू ही रिकवर कर सकते हो। यदि दोस्तों उसको महीनों या फिर साल हो चुके हैं फ़ोटो को डिलीट हुए तो दोस्तों आप फिर कैसे इसको रिकवर कर सकते हो, ये भी चीज़ मैं आपको बताऊँगा। तो फ्रेंड्स चलिए मैं calculator app को ओपन कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स जैसे ही हम calculator app ओपन करते हैं तो आप देख सकते हो किस तरह से हमारे सामने इंटरफेस होता है और यहाँ पर हमें पासवर्ड डालना होता है और पासवर्ड डालकर जैसे हम इंटर करेंगे तो दोस्तों इस तरह से हमारे सामने कुछ इंटरफेस होता है। आप चाहो तो कलरफुल थीम यहाँ पर ला सकते हो। फ्रेंड्स आप चाहे कोई भी calculator app यूज़ करते हो, बस सभी में एक ही सेटिंग होती है, कॉमन सेटिंग है, जिस जहाँ से भी आपकी डिलीट हुई है फ़ोटो यदि calculator app आप यूज़ कर रहे हैं तो दोस्तों आपके कैसे फ़ोटो वीडियो को रिकवर करना है इस पर मैं आपको कंप्लीट यहीं पर दिखाऊंगा। और रिसेंटली की फ़ोटो
कैसे रिकवर करना है।
और महीनों पहले डिलीट हुई है तो उनको कैसे रिकवर करना है, और बाई चांस साल हो चुके हैं तो उन्हें कैसे रिकवर करना है। सो फ्रेंड्स उसके लिए आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को देखना होगा और दोस्तों लास्ट तक देखिए ताकि आपको सभी कुछ समझ में आ जाए। तो फ्रेंड आप देख सकते हो मैंने पिक्चर पर हाइड किया हुआ है कुछ पिक्चर्स को यहाँ पर, और इनको मैं डिलीट कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो इनको मैं डिलीट जैसे ही कर देता हूँ दोस्तों तो यहाँ से ये कहाँ पर जाएंगी आप देख सकते हो, ये परमानेंटली हमारी फ़ोटो डिलीट हो जाती हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ से वीडियो को भी मैं जैसे डिलीट कर देता हूँ, एक दो वीडियो को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे फ़ोटो और वीडियो दोनों रखा है तो वीडियो को देख सकते हो मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये भी डिलीट हो जाती है। अब दोस्तों यहाँ से अगर रिसेंटली की आपको फ़ोटो वीडियो चाहिए, यदि रिसेंटली की चाहिए तो तब इस केस में आपको दोस्तों करना क्या होगा, उसके लिए आपको यहाँ पर जाना होगा और रिसेंटली में यदि आप डिलीट किए हो तो रिसाइकल बिन में आप चले जाते हो और रिसाइकल बिन में आपको देखने को मिल जाता है फ़ोटो और वीडियो दोनों यहाँ पर होते हैं। तो फ्रेंड्स यदि आप रिसेंटली फ़ोटो वीडियो डिलीट कर सकते हो तो आप साठ दिन तक यानी दो महीने तक आप फ़ोटो वीडियो को यहाँ से रिस्टोर कर सकते हो। जैसे कि यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से मैं जैसे इसको रिस्टोर करूँगा तो अपने प्लेस पर चला जाएगा। और दोस्तों यह फिर गैलरी में इनको हम ला लेंगे सारी फ़ोटो वीडियो को। टाइम आपका निकल जाता है, सिक्सटी डेज एबव हो जाते हैं, तब आप इस केस में कैसे रिकवर करोगे, ये मेन इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड उसके लिए चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। और फ्रेंड्स यदि आपने इसको अनइंस्टॉल ही कर दिया calculator app को, तब कैसे रिकवर करोगे, महीनों हो गए हैं या साल हो गए हैं, सभी फोटो वीडियो जितना भी आपने सालों पहले क्लिक किया था सब कुछ आपको वापस आने वाला है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। यदि एप्लीकेशन का नाम यदि आप जान जाते हो और छोड़ देते हो वीडियो को, तब तो आप बिल्कुल भी नहीं जानने वाले हो। हाँ, हो सकता है रिकवर हो जाए फोटो, बट आप उन्हें गैलरी में नहीं ला पाओगे, उनको यूज़ नहीं कर पाओगे। सो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसको ओपन करके। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इसको रिकवर करने वाले हो। तो दोस्तों इसके लिए आप यूज़ करना है रीस्टोर इमेज। दोस्तों यहाँ से आप टोटल पाँच हज़ार फोटो रिकवर कर सकते हो, पाँच हज़ार। दोस्तों अब इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि अब यहीं से मेन मेथड शुरू होती है आपके सालों पहले और महीनों पहले वीडियो को रिकवर करने की। यदि आप अभी छोड़ देते हो एप्लीकेशन नाम सुनकर तो आप रिकवर तो कर लोगे, बट दोस्तों उसे गैलरी में नहीं ला पाओगे। सो फ्रेंड्स अब चलिए मैं दिखा देता हूँ रिस्टोर इमेज से कैसे हम इसे रिस्टोर करते हैं और कैसे इसे गैलरी पर लाते हैं। सो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। तो दोस्तों आपके सामने तीन ऑप्शन आते हैं, restored image, search the image you want to restore और डोनेट टिप्स। तो मैं सर्च द इमेज करूंगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे ये सर्च कर रहा है, ऊपर लिखा है selected folder, searching for all folder, ठीक है ठीक है। तो फोल्डर वाइज आपके गैलरी में जैसे फोल्डर वाइज होते हैं जैसे फोटो वीडियो, उसी तरह से ये इसको स्कैन कर करके स्कैन कर करके देख सकते हो फोल्डर वाइज में इसमें सिक्सटी एट फोटो हैं और इसी तरह से इसमें वन सिक्सटी फोटो हैं, इसी तरह से इसमें सेवेंटी फोटो हैं। इस तरह से फोल्डर वाइज ये पाँच हज़ार फोटो आपको रिकवर करके देता है। अब नेक्स्ट मैं आपको दिखाऊंगा कि इन फोटो को आपको गैलरी में कैसे ले जाना है। दोस्तों ये बहुत ही आसान है, इसी चीज़ को सीखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आप महीनों और सालों पहले फ़ोटो को वीडियो को रिकवर करते हो। दोस्तों उसके लिए आपको करना कुछ नहीं होता है। यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पर हमारी फ़ोटो आ चुकी है, ओके। अब इसमें मैं सेलेक्ट करूँगा। अब जैसे मैं इसको यहाँ सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से भी सेलेक्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है रिस्टोर टू इमेजेस, तो रिस्टोर कर दूंगा, ठीक है। तो ये रिस्टोर हो चुका है दोस्तों। अब ये कहाँ गया है, ये जाएगा गैलरी में। तो सो अब मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गैलरी में देखने के लिए दोस्तों आपको गैलरी में आना पड़ेगा और सबसे नीचे आप आएंगे रिस्टोर इमेजेस। दोस्तों इस तरह से हमारे फोल्डर भी बन गया है और फोल्डर में आ भी चुका है रिस्टोर इमेजेस के नाम से। सो दोस्तों आप देख सकते हो ये फोल्डर में आ चुका है। आप कैसे आगे की प्रोसेस है अब आपको सीखना बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर क्लियर बताना चाहूँगा, यदि फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन के थ्रू आपकी फ़ोटो वीडियो रिकवर नहीं होती हैं और calculator app आपने अनइंस्टॉल कर ही दिया है, तो दोस्तों अब आपको यूज़ करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हो आप मीडिया रिकवरी। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने कई एप्लीकेशन पर रिसर्च किया है। लाइक यहाँ पर सबसे जो बेस्ट है, यदि आप कुछ महीनों पहले की फ़ोटो वीडियो को रिकवर करना चाहते हो उसके लिए है मीडिया रिकवरी। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने कई एप्लीकेशन पर रिसर्च किया है, जैसे कि dumpster file recovery, doctor phone media recovery. But दोस्तों यदि आप चाहते हो calculator app की सारी फ़ोटो वीडियो को रिकवर करना तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा जैसे कि मीडिया रिकवरी के जो एक एप्लीकेशन और है फ़ोटो रिकवरी। ये मीडिया रिकवरी का ही कंपनी जो बनाई है, जिस सॉफ्टवेयर कंपनी ने बनाया है इस एप्लीकेशन को, उसी सॉफ्टवेयर कंपनी ने बनाया है फ़ोटो रिकवरी। ठीक है, तो आप फ़ोटो रिकवरी एप्लीकेशन का यूज़ करेंगे। और दोस्तों इसको कैसे यूज़ करना है और फ़ोटो को गैलरी में कैसे लेना है, ये चीज़ को आप सीख लीजिए, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सॉफ्टवेयर को यूज़ करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर केवल और केवल फ़ोटो स्कैन कर सकते हो। ठीक है, तो इसको जैसे देख सकते हो अब मैंने स्कैनिंग फ़ोटो पर लगाया तो फ़ोटो रिकवरी हो रही है। और दोस्तों जितनी हर फ़ोटो हमारी डिलीट हुई हैं वो सारी फ़ोटो ये हमें रिकवर करके देने वाला है। कुछ टाइम लगता है, थोड़ा वेट आपको करना होता है और आपको देखना है यहाँ पर कम्प्लीटली कि आप कैसे गैलरी पर इनको लेना है। ठीक है, यही मेन इंपॉर्टेंट है। यदि आप ये चीज़ सीख जाते हो तो आप कुछ भी कर सकते हो, किसी भी फ़ोटो को रिकवर कर सकते हो। दोस्तों पहले आप फ़ोटो को रिकवर करना यहाँ से यदि जान जाते हो तो दोस्तों आप कितना भी पुराना फ़ोटो रहा हो उसको रिकवर कर सकते हो। दोस्तों जितना भी मेरा डाटा यहाँ से डिलीट हुआ था फ़ोटो का, वो सब कुछ ये रिकवर करके दे रहा है। तो आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होता है। यदि आप थोड़ा सा इंतज़ार करते हो तो ये और भी ज़्यादा फ़ोटो को स्कैन करेगा और टाइमिंग तो थोड़ा लेता है, बट यहाँ से आप देख सकते हो 600 पहुँच चुका है हमारी फ़ोटो, और भी ये ज़्यादा जाएगा। जितना ज़्यादा आप इसको टाइमिंग दोगे उतना ज़्यादा ये इसको स्कैन करेगा फ़ोटो को और आपके सामने लाकर देगा। दोस्तों अब आप देख सकते हो 2278 पहुंच चुकी हैं। तो फोटो आप जितना ज़्यादा इसको टाइम दे जाओगे उतना ही ज़्यादा ये सालों पहले की फ़ोटो भी रिकवर करके देगा। जब से आपने फ़ोटो को क्लिक करना चालू किया है और डिलीट कर दिया था, अब तब से लेकर अब तक की फोटो सभी फ़ोटो को आप यहाँ से रिकवर कर सकते हो। देख सकते हो जैसे गैलरी में एक फाइल एक फोल्डर बन जाती हैं, उसी तरह से यह फोल्डर बना के हमको रिकवर करके दिया है। फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हो। और रिस्टोर डिलीटेड फ़ोटो करना है आपको, जैसे इन फोटो को रिस्टोर करना है तो आप इन पर क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ से रिस्टोर नाउ पर क्लिक कर दोगे तो दोस्तों यह चला जाएगा कोई गैलरी पर। ठीक है, तो अब होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद चैनल विजिट करने के लिए। इसी तरह से आप सारी फोटो वीडियो को रिकवर आसानी से कर सकते हो और आपको किसी भी थर्ड पार्टी को पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही बेस्ट तरीके हैं जिसके थ्रू आप सारी फ़ोटो वीडियो को रिकवर करते हो। So thank you channel visit करने के लिए। ऐसे अपडेटेड वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।